मैंने लास्ट वीडियो में जेनेटिक्स के पंद्रह क्वेश्चंस के सेट डाले थे, ठीक है, उसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं था, बस आंसर था। तो जिन बच्चों को अगर लगता है उन क्वेश्चंस में प्रॉब्लम हुई है, ठीक है, तो मैं यहाँ उनमें के हर एक क्वेश्चंस का प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, प्लस वो क्वेश्चंस कैसे सॉल्व हो सकते हैं, ठीक है, और ऐसे टाइप के क्वेश्चंस को हम आगे कैसे सॉल्व करना है, हम वो भी एक क्वेश्चन से सीखेंगे। मैं थ्योरी मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको थ्योरी का बेसिक नॉलेज होगा, क्योंकि जो जेनेटिक्स है इसमें मेनली प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस से ही आपकी कमांड होगी सब्जेक्ट पे। ओके, तो मैं आपको प्रॉब्लम्स दे रहा हूँ, उसकी प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ। अगर आपसे वो पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व हो पा रहे हैं, आंसर्स मैच कर रहे हैं, तो वेल एंड गुड। अगर नहीं तो आप इन अप्रोच को देख के उन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और आगे जैसे ऐसे टाइप के जो भी क्वेश्चन होंगे आपसे सॉल्व होंगे। ओके, तो let's start. Question number one, total number of phenotypes and genotypes in F two generation of a trihybrid cross would be. हमें पता है हम एक सिंपल Monohybrid cross के रिजल्ट से हम बहुत कुछ एक्सप्लेन कर सकते हैं और उस रिजल्ट्स के रिजल्ट से, वो जो क्रॉस के रिजल्ट से हम बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। सो टेक एन एग्जांपल, हमें पता है हम parent capital T capital T लेते हैं, स्मॉल टी स्मॉल टी, ये गैमिट कोई हेटेरोजाइगस नहीं है, सिंगल टाइप के टाइप के गैमिट बनेंगे। एक चीज़ और एक चीज़ और जो ध्यान रखना है वो ये है कि जेनेटिक्स में कभी भी हम नंबर ऑफ गैमिट्स की बात नहीं करते। बहुत बच्चों को लगता है चार गैमिट बनेंगे, नहीं, वो चार टाइप होते हैं। तो don't confuse it with type and number, ये टाइप्स के बनेंगे, ठीक है, हमें टाइप से मतलब होता है। फिर ये दोनों मिलेंगे, हमारा एफ वन बनेगा, ठीक है। अगर हम फिर एफ वन का क्रॉस कराते हैं, इसका सेल्फिंग कराते हैं एफ वन से, तो हमें मिलते हैं इससे दो गैमिट टाइप के गैमिट बनेंगे, इससे भी दो टाइप के गैमिट बनेंगे, राइट। तो हमें इस तरह से आप पनेट स्क्वायर बनाए होंगे, हाँ, और आप देखते हो capital T small T male gamete, इधर फीमेल गैमिट लेते हैं कैपिटल टी स्मॉल टी, आपका capital T capital T capital T small T capital T small T और स्मॉल टी स्मॉल टी, ये हमारा बनता है, राइट। अब इनमें हम देखें तो हमारा फिनोटिपिक रेशियो क्या होता है। फिनोटिपिक मतलब प्लांट्स किस एक्सटर्नल अपीयरेंस कैसे, प्लांट्स कैसे दिख रहे हैं। तो प्लांट्स एक भी अगर कैपिटल एलील है, डोमिनेंट एलील है, तो प्लांट टॉल बनेगा, तो ये भी टॉल, ये भी टॉल, ये भी टॉल, तीन प्लांट्स टॉल बनते हैं, थ्री, चार में तीन। ये बहुत बच्चे ये समझते हैं कि मेंडल को चार ही प्लांट मिले थे, नहीं, अगर मेंडल को जितने प्लांट मिले थे उसमें रेशियो था थ्री is to one का। कभी एग्जैक्ट चार ही प्लांट नहीं उगते और कभी एकदम परफेक्ट इवन नंबर भी नहीं आता और चार से डिविजिबल हो जाएगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस करने वाली बात है कि चार प्लांट नहीं मिले थे, जितने भी प्लांट मिले थे उनका जो रेशियो देखा गया था वो plant three is to one के रेशियो में थे। फिर आता है जीनोटाइप।
जीनोटाइप होता है कि उसका जेनेटिक मेकअप कैसे है। ये जो टॉल प्लांट बने उनमें कौन सी वो एलील है जो कि टॉल के लिए, टॉल प्लांट होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये भी टॉल बना रहा है भाई साहब, ये भी बना रहा है, ये भी बना रहा है, और ये तीन बना रहे हैं टॉल। तो ये तीनों एलील टॉल प्लांट बनाते हैं, ठीक है। तो ये कितने हैं, कैसे इतने एलील है, एक, ये दो, दोनों दो है, और ये जो है हमारा ड्वार्फ हो गया एक। तो one is to two is to one आता है, ठीक है। अब ये सिंपल फार्मूला है, हमें Monohybrid cross पता है, ओके। तो हम ये देख लेते हैं कि हमारे पास एफ वन में हेटेरोजाइगस कितने थे। एफ वन में एक ही हेटेरोजाइगस एलील है, कैपिटल टी स्मॉल टी। तो फिनोटाइप जो मिला वो दो तरह के मिले, ठीक है। तो टू टाइप्स के फिनोटाइप्स हमें मिलते हैं, और इसको अगर हम देखें तो हमें तीन टाइप्स के मिलते हैं। हमें तीन टाइप्स के क्या मिलते हैं, जीनोटाइप, यानी थ्री टाइप्स। आपको पता है हम Monohybrid cross के फिनोटाइपिक रेशियो से Dihybrid cross का फिनोटाइपिक रेशियो निकाल सकते हैं, ओके। और Monohybrid cross के जीनोटाइपिक रेशियो से डाई Dihybrid cross का जीनोटाइपिक रेशियो निकाल सकते हैं। ये भी हम करके देख लेते हैं। I think इसका इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुका है और ये आप हजार बार पढ़ चुके हो, क्लास टेंथ में चीज़ें चली जाती है। मैं कुछ नया नहीं बताऊंगा, बस आपके पुराने नॉलेज से, आपके पुराने कॉन्सेप्ट से ही आपको आगे की चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा। तो मैं इसको रब करता हूँ, ओके। अब ये आ गया। अब इसको हम दो, आपको पता है जो Dihybrid cross है वो दो Monohybrid cross के रिजल्ट का रेशियो, ओके। तो ये मैं ऊपर लिख देता हूँ मोनोहाइब्रिड और ये है आपका डाई हाइब्रिड, ओके। तो इसको हम अगर मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से दोनों को तो nine is to three is to three is to one आएगा। फिर वन से करेंगे तो ये, और फिर इसको वन से दोनों करेंगे तो ये आएगा। इसी तरह अगर हम इस रिजल्ट्स को करें मल्टीप्लाई दूसरे, क्योंकि दो डाई हाइब्रिड मतलब दो Monohybrid cross का रिजल्ट, तो वन से करेंगे तो इसका आता है आपको one is to two is to one, ये एक से मल्टीप्लाई करने पे two is to four is to two, ये दूसरे से, और फिर one is to two is to one, ये तीसरे से, राइट, ये रेशियो आता है। अब हम देखते हैं यहाँ पे कितने तरह के हमें फिनोटाइप्स मिले। यहाँ पे मिलते हैं फोर टाइप्स, यहाँ पे मिलेंगे फोर टाइप्स। यहाँ पे मिलते हैं कितने तरह के जीनोटाइप, तो ऐसे कुछ एलील होंगे जो ऐसे एक होंगे पार्टिकुलर टाइप के, फिर दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी नाइन टाइप्स के हमें जीनोटाइप मिलते हैं। तो आपको नहीं लगता थ्री टाइप्स फिर नाइन टाइप्स, टू टाइप्स फिर फोर टाइप्स, यानी एक सीक्वेंस फॉलो हो रहा है। तो हम इसमें जनरली हम two to the power n, यहाँ पे जनरली Dihybrid cross में आपको पता ही है famous experiment round yellow wrinkled green, ये राउंड येलो, यहाँ पे ये हेटेरोजाइगस कंडीशन है, ये राउंड येलो प्लांट है। ओके, तो इसमें दो हेटेरोजाइगस कंडीशन, एक ये एक ये, तो एन इक्वल टू टू, ठीक है। तो अगर हम टू का पावर एन रखें तो क्या आएगा, टू का पावर टू, यहाँ पे टू का पावर, मोनोहाइब्रिड में हम एन कितना रखेंगे, मोनोहाइब्रिड में एन कितना रखेंगे, एक ही मोनोहाइब्रिड में एक ही हेटेरोजाइगस था, कैपिटल टी स्मॉल टी, तो वन, तो टू आ गया। इसको फोर लाने के लिए टू का पावर टू, क्योंकि यहाँ पे एन कितना है टू, तो हमें फोर टाइप्स के मिल गए। ये मोनोहाइब्रिड में अगर हम इसकी देखें तो इसमें हमें क्या मिलता है, थ्री टाइप्स के मिलते हैं। तो इससे हम तीन का पावर, तीन का सीक्वेंस फॉलो हो रहा है, थ्री के बाद नाइन आ रहा है, यानी थ्री का स्क्वायर, तो थ्री का पावर एन, यहाँ पे एक ही हेटेरोजाइगस है, थ्री की power one equal to three. इस तरह से इसका देखें तो थ्री का पावर दो हेटेरोजाइगस है टू इक्वल टू नाइन, यानी हमारे पास नाइन आ गया। यानी कह सकते हैं अब हमें कोई टेट्रा दे दे, पेंटा दे दे, हाइब्रिड, जितना भी हाइब्रिड देना है दे दे, हम Monohybrid cross का याद रख सकते हैं। और अब अगर हमें नहीं भी याद है तो पैनिक होने की जरूरत नहीं है और क्रॉस बनाने की जरूरत नहीं है। Monohybrid cross को याद रखो, आप जेनेटिक्स के कोई भी क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हो। अब मैं इस क्वेश्चन की पार्टिकुलर बात करता हूँ। इसने बोला है ट्राई हाइब्रिड, यानी तीन ऐसे एलील होंगे, सब हाइब्रिड है, तो पावर कितने हो गए, n equal to three, right. अब आप देखो फिनोटाइप निकालना है तो फिनोटाइप के लिए रेशियो क्या आएगा, आपने खुद अभी डिराइव किया two to the power n। इसी तरह जीनोटाइप के लिए रेशियो क्या आएगा, three to the power n, n का पावर टू का पावर टू रखोगे तो क्या आएगा, सॉरी यहाँ पे तीन है hybrid, n equal to three है तो आएगा एट, यहाँ पे थ्री का पावर थ्री रखोगे तो आएगा ट्वेंटी सेवन। क्वेश्चन अभी खत्म नहीं हुआ है, क्वेश्चन में जो ऑप्शन था वो है पैंतीस, सैंतीस, आठ और चौंसठ, यानी thirty five, twenty seven, eight and sixty four. Trihybrid cross का पूछ रहा है फिनोटाइप एंड टोटल नंबर पूछा है। आप जल्दीबाजी में आठ सोच के मारोगे, आठ आपको मिलेगा, ट्वेंटी सेवन करके देखोगे खुश हो जाओगे, ट्वेंटी सेवन मिलेगा, लेकिन ना आंसर आपका ये है ना आंसर आपका ये। जो आपका आंसर है वो है आपका थर्टी फाइव, क्योंकि यहाँ पे टोटल पूछा है, टोटल कितने जीनोटाइप बनेंगे और कितने फिनोटाइप बनेंगे। तो आप फिनोटाइप प्लस जीनोटाइप को सम करोगे तो सत्ताईस प्लस आठ जब आप सम करोगे तो आपका आएगा thirty five. So thirty five is your right answer. उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी नहीं आया तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, आपको फिर से मैं किसी अदर मोड से एक्सप्लेन कर दूंगा। Thank you.